देखिए, आप सभी लोगों का बार बार कमेंट आ रहा था कि मैम Hindi grammar पढ़ा दीजिए, Hindi grammar पढ़ा देती तो बहुत अच्छा होता। तो फाइनली मैं सोची क्यों ना अब आप लोगों को Hindi grammar भी पढ़ा दिया जाए। कि आप सभी लोग बार बार हमसे ये कह रहे थे कि मैम Class 12 के हिंदी का जितना भी चैप्टर है, यानी कि कंटेंट वाला वीडियो और प्लस साथ में क्वेश्चन आंसर का भी वीडियो अपलोड कीजिए। तो फाइनली मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि Class 12 के हिंदी का ऑल चैप्टर का वीडियो यूट्यूब पर अवेलेबल है। हर एक चैप्टर को एकदम डीपली पढ़ाया गया है और साथ में क्वेश्चन आंसर भी कराया गया है। तो अगर आप लोग को प्लेलिस्ट ढूंढने में दिक्कत हो रही है तो प्लेलिस्ट का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। तो लिंक पर क्लिक करेंगे, प्रत्येक वीडियो मिल जाएगा वहाँ पर वन बाई वन करके। वहाँ से आप लोग Class 12 के हिंदी का ऑल चैप्टर कंप्लीट कर सकते हैं और साथ में क्वेश्चन आंसर भी कंप्लीट कर सकते हैं। देखिए, चाहे Class 12 का हिंदी हो, उर्दू हो या फिर इंग्लिश हो, यानी कि जो लैंग्वेज सब्जेक्ट है उसकी तैयारी इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से एकदम ज़बरदस्त और धुआंधार अंदाज में करा दी जाएगी। इसको लेकर आप लोगों को बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। हाँ, बीच में एक दो दिन वीडियो एब्सेंट हो जा रहा है, अपलोड नहीं हो पा रहा है रेगुलर, लेकिन सिलेबस टाइम पर ख़त्म होगा। सो फाइनली स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो से स्टार्ट हो रहा है Hindi grammar यानी कि हिंदी व्याकरण, जो कि Class 10 और 12 दोनों क्लास के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और मज़े की बात यह है, आज का ये क्लास स्पेशल हो जाता है इस वजह से क्योंकि जिस टॉपिक को हम लोग समझने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, उसे पढ़ने के बाद थ्योरी कॉन्सेप्ट को समझने के बाद उसका Objective भी हम लोग करेंगे। यानी कि हिंदी व्याकरण के अंतर्गत मैं सबसे पहला टॉपिक आप लोगों को पढ़ा रही हूँ उपसर्ग। उपसर्ग और प्रत्यय होता है। तो उपसर्ग और प्रत्यय को हालांकि मुझे दोनों साथ में ही पढ़ाना चाहिए, लेकिन अलग-अलग पढ़ा रही हूँ। आज के इस वीडियो में उपसर्ग पढ़ा दूंगी और इसका क्वेश्चन हो जाएगा, फिर इसका नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को प्रत्यय पढ़ा दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम लोग स्पेशली यानी कि अकेला उपसर्ग को समझने वाले हैं कि उपसर्ग कहते किसे हैं, ठीक है। यानी कि उपसर्ग को सबसे पहले आप लोग पढ़ेंगे, समझेंगे और उसके बाद से उपसर्ग से रिलेटेड 20 Objective क्वेश्चन मैं तैयार की हूँ, 20 Objective क्वेश्चन कराया जाएगा और इससे पता चलेगा, इससे आप लोगों का टेस्ट भी हो जाएगा कि जो कुछ भी आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है वो समझ में आ रहा है कि नहीं। अगर आप लोग 20 क्वेश्चन जो मैं आज के इस वीडियो में कराऊंगी उसका आंसर दे पा रहे हैं, 20 Objective क्वेश्चन में से कितना आप लोग आंसर सही कर पा रहे हैं कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताइएगा। लेकिन उससे पहले सबसे पहले उपसर्ग को समझिए, तब आप लोग क्वेश्चन कीजिएगा। यानी कि थ्योरी कॉन्सेप्ट को समझने के बाद ही तो क्वेश्चन करेंगे ना। तो सबसे पहले समझते हैं उपसर्ग को। और हाँ, स्टार्टिंग में कहूँगी कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना है। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। उपसर्ग को इंग्लिश में कहा जाता है Prefix और उर्दू में अगर बात करें तो उर्दू में साबका कहा जाता है, यानी कि वह अक्षर या फिर अक्षरों का समूह, ग्रुप ऑफ लेटर्स। तो वह अक्षर या फिर अक्षरों का समूह जो किसी शब्द के शुरुआत में, स्टार्टिंग में जुड़कर उस शब्द का मीनिंग यानी कि अर्थ बदल दे और एक नया शब्द बना ले, तो उस तरह के अक्षर या फिर अक्षरों के समूह को कहा जाता है उपसर्ग। एग्जाम्पल लेकर समझते हैं हम लोग ज़रा यहाँ पर। मान लीजिए एक लफ्ज़ है सत्य। सत्य का मतलब तो आप लोग जानते होंगे, सत्य का मतलब होता है सच, ट्रू, मतलब सच्चाई, ठीक है। तो सत्य के आगे अगर अ लगा दिया जाए तो जैसे ही सत्य के आगे आप लोग अ लगाएंगे तो बन जाएगा असत्य। असत्य का मतलब क्या होता है? जिसमें सच्चाई ना हो, मतलब असत्य मतलब गलत, ठीक है। मतलब पहले सत्य था जिसका मीनिंग निकल रहा था सच, सच्चाई। अब स्टार्टिंग में अ जुड़ जाने की वजह से उस शब्द का मतलब ही बदल गया, असत्य यानी कि जिसमें सत, जिसमें सच्चाई ना हो, जो सत्य ना हो, असत्य। तो स्टार्टिंग में अ जुड़ने की वजह से मीनिंग बदल गया ना, और एक नया लफ्ज़ बन गया असत्य। तो जो स्टार्टिंग में अ जुड़ा हुआ है ना, उसी को कहेंगे क्या हम लोग? उपसर्ग। तो वह अक्षर या फिर अक्षरों का समूह, वो अक्षरों का समूह भी हो सकता है। जैसे कि मोल था और स्टार्टिंग में अन लग गया तो अनमोल हो गया, तो अ और न दो अक्षरों का समूह है तो अन हो जाएगा उपसर्ग। उसी तरीके से मान लीजिए गुड़ था और स्टार्टिंग में अ लग गया तो अ और वह दो अक्षर है, अक्षरों का समूह है, तो वह अक्षर या फिर अक्षर, मतलब वो अक्षर भी हो सकता है या फिर अक्षरों का समूह भी हो सकता है। अगर वो किसी शब्द के स्टार्टिंग में जुड़ जाता है और एक नया लफ्ज़ बना लेता है, यानी कि नया शब्द बना लेता है, तो उस तरह के अक्षर या फिर अक्षरों के समूह को क्या कहते हैं हम लोग? उपसर्ग कहते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर कुछ मैं उपसर्ग को लिख दी हूँ जो कि इंपॉर्टेंट है आप लोग के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको ज़रा देख लीजिए और तब हम लोग Objective क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। जैसे कि अ क्या है? एक उपसर्ग है। अ किसी भी शब्द के स्टार्टिंग में जुड़ता है तो उसका मीनिंग बदल देता है। जैसे कि सत्य के आगे अ लग गया तो असत्य, ज्ञान के आगे अ लग गया तो अज्ञान, यानी कि असत्य अज्ञान में उपसर्ग क्या है? अ है, ठीक है। इसी तरीके से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि कोई भी एक शब्द उठाकर बोलेगा कि बताइए इस शब्द में उपसर्ग क्या है। अब मान लीजिए अनुशासन उठा लिया, अनुशासन में उपसर्ग क्या है, और ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया रहेगा, अनु, अ, अन्न, शासन, इस तरह से दिया रहेगा। तो आप लोगों को बताना होता है कि किस शब्द में क्या उपसर्ग है। तो उसी तरीके से असत्य और अज्ञान, इन दोनों शब्द में जो उपसर्ग है वो है अ, यानी कि स्टार्टिंग में अ जुड़ा है। उसी तरीके से दूर है, ठीक है, दूर, दुर्दशा, दुर्गुण। दुर्दशा में आप लोग देख सकते हैं दशा के आगे क्या लगा है? दुर लगा है। दुर्गुण यानी कि गुण के आगे क्या लगा है? दुर लगा है, यानी कि इन दोनों शब्द में जो उपसर्ग है वो है दुर। दुर क्या है? एक उपसर्ग है। पहले दशा था, स्टार्टिंग में दुर लग गया, यानी कि दुर्दशा। दशा का मतलब होता है कंडीशन, स्थिति, ठीक है। और स्टार्टिंग में दुर लगे यानी कि दुर्दशा हो गया, यानी कि बुरा कंडीशन, बुरा दशा, तो दुर्दशा, दुर्गुण, ठीक है। तो इसमें क्या है? उपसर्ग दुर है। उसी तरीके से कु भी क्या है? एक उपसर्ग है। कुकर्म, कुपुत्र आप लोग सुने होंगे, तो कर्म के आगे क्या लगा हुआ है? कु लगा हुआ है। पुत्र के आगे क्या लगा है? कु लगा हुआ है। तो इसको क्या कहेंगे? कु को क्या कहेंगे? उपसर्ग कहेंगे। उसी तरीके से उपवन है और उपकार है, इन दोनों शब्द में बताइए उपसर्ग कौन सा है? वन के आगे उप लगा हुआ है, देख सकते हैं आप लोग, कार के आगे उप लगा हुआ है, यानी कि इन दोनों शब्द में जो उपसर्ग है वो है उप।
ठीक है, उप स्टार्टिंग में जुड़ा है, इसी वजह से एक नया लफ्ज़, नया शब्द बना है। वन था पहले और स्टार्टिंग में उप लग गया, उपवन, नया शब्द बन गया। कार था, स्टार्टिंग में उप लग गया, नया शब्द बन गया उपकार। उसी तरीके से उत जो है ना, ये एक उपसर्ग है। उन्नति और उत्कंठा, मान लीजिए क्वेश्चन पूछ दिया कि बताइए उन्नति में उपसर्ग कौन सा है, ठीक है, तो आप लोग क्या बताएंगे? ऑप्शन ए में दिया रहेगा उन, बी में दिया रहेगा उत, और सी में दिया रहेगा उ, और डी में दिया रहेगा ती। तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, उनको टिक कर देते हैं, हालांकि वहाँ पर गलत हो जाता है। उन्नति में उन जो है ना वो उपसर्ग नहीं है, बल्कि उत उपसर्ग है। उत और प्लस नति मिलकर बनता है उन्नति। तो उन्नति में जो उपसर्ग है वो क्या है, उत है। उसी तरीके से उत्कंठा में जो उपसर्ग है वो है उत। उसी तरीके से आगमन है, आहार है, तो इन दोनों शब्द में बताइए उपसर्ग क्या है। गमन के आगे आ जुड़ा है, हार के आगे आ जुड़ा है, यानी कि जो उपसर्ग है वो है आ, तो आ क्या है, एक उपसर्ग। उसी तरीके से अवगुण और अवगत, देख सकते हैं गुण के आगे अ जुड़ा हुआ है, गत के आगे अ जुड़ा है, यानी कि इन दोनों शब्द में जो उपसर्ग है वो है अ। उसी तरीके से आगे बढ़िए, यहाँ पर देखिए अभिमान है, तो अभिमान में आप लोग देख सकते हैं पहले था मान और स्टार्टिंग में जुड़ा है अभि, यानी कि इस शब्द में जो उपसर्ग है वो है अभि। उसी तरीके से अपमान देखिए, मान है और स्टार्टिंग में अप जुड़ा हुआ है, यानी कि इसमें जो उपसर्ग है वो है अप। उसी तरीके से है अनुशासन, शासन के स्टार्टिंग में अनु जुड़ा है तो एक नया लफ्ज़ बना है, नया शब्द बना है अनुशासन, तो अनु ये क्या है, एक उपसर्ग है। उसी तरीके से जान है और स्टार्टिंग में क्या जुड़ा है, अन जुड़ा है, यानी कि इसमें जो उपसर्ग है वो है अन। अनजान में उपसर्ग क्या है, अन। उसी तरीके से अधिकार है, बताइए इसमें उपसर्ग यानी कि Prefix क्या होगा, कार था और स्टार्टिंग में अधि जुड़ा हुआ है, यानी कि इसमें Prefix यानी कि उपसर्ग होगा अधि। निमग्न, ठीक है, या फिर निगम, निगम जो बनता है ना, निगम, गम के आगे क्या जुड़ गया, नी, तो निगम। और उसी तरीके से मगन के आगे क्या जुड़ गया, नी जुड़ गया, तो निमगन, निमग्न। तो ये इसमें जो है ना उपसर्ग वो है नी। उसी तरीके से प्रहार, प्रबल, बल के स्टार्टिंग में प्र, हार के स्टार्टिंग में प्र, तो इन दोनों लफ्ज़ में, इन दोनों शब्द में जो उपसर्ग है वो है प्र, स्टार्टिंग में प्र प्र जुड़ा हुआ है। उसी तरीके से आगे देखिए यहाँ पर सुपुत्र है, पुत्र के स्टार्टिंग में सु लगा हुआ है, तो सु क्या हो जाएगा, उपसर्ग हो जाएगा। सम्मान, अब यहाँ पर देखिए सम्मान और संसार, क्वेश्चन पूछ देगा आप लोग के एग्जाम में कि संसार में उपसर्ग क्या है। ऑप्शन ए में दे देगा सन, बी में दे देगा स, सी में दे देगा सम और डी में दे देगा आर। तो बताइए संसार में जो उपसर्ग है वो क्या होगा। संसार जो बना है ना वो सम प्लस सार से मिलकर बना हुआ है, संसार, यानी कि संसार में जो उपसर्ग है वो है सम, याद रखिएगा। और उसी तरीके से सम्मान में सम प्लस मान, सम्मान, तो सम्मान में भी जो उपसर्ग है वो है सम, ये याद रखना है। उसी तरीके से है सपूत, पूत के स्टार्टिंग में क्या जुड़ा है, स जुड़ा है, यानी कि इसमें उपसर्ग स है। विकार और वियोग, इन दोनों शब्द में जो उपसर्ग है वो है वी, कार के आगे भी लगा है, योग के आगे भी लगा है, ठीक है। उसी तरीके से प्रत्येक और प्रतिकूल, प्रत्येक कैसे बना है? प्रति प्लस एक, दोनों से मिलकर बना है प्रत्येक। उसी उसी तरीके से प्रतिकूल, प्रति प्लस कूल मिलकर बना है प्रतिकूल। तो प्रत्येक और प्रतिकूल, इन दोनों शब्द में जो उपसर्ग है वो है प्रति। और प्र परिक्रमा, ये जो परिक्रमा है ना, इसमें जो उपसर्ग है वो है परि। और देखिए ये एक उपसर्ग है पर, पर भी क्या है? एक उपसर्ग है। कैसे? पर अगर किसी किसी शब्द के स्टार्टिंग में जुड़ता है तो उसका मीनिंग बदल देता है। जैसे कि पहले पोता था और स्टार्टिंग में पर जुड़ गया तो परपोता हो गया। उसी तरीके से दादा था और स्टार्टिंग में पर जुड़ गया, यानी कि परदादा बन गया, नया शब्द बन गया, मीनिंग भी बदल गया। दादा आप लोग जानते होंगे जो आपके दादा हैं, ठीक है। अब दादा के आगे पर लगा दीजिए परदादा, यानी कि आपके दादा के भी अब्बू क्या कहलाएंगे? परदादा कहलाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मीनिंग बदल जा रहा है और एक नया शब्द बन रहा है पर लगने की वजह से। तो पर पोता और परदादा, इन दोनों शब्द में जो उपसर्ग है वो है पर। तो I hope आप लोगों को उपसर्ग समझ में आ गया होगा और जितने भी उपसर्ग थे, जो इम्पोर्टेंट उपसर्ग थे, वो मैं लिखकर आप लोगों को बता ही दी। अब चलिए ज़रा हम लोग Objective क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि आप लोग 20 Objective क्वेश्चन में से कितना Objective क्वेश्चन सही कर पाते हैं। Are you ready? और क्या आप लोग एक्साइटेड हैं 20 Objective क्वेश्चन करने के लिए? तो चलिए आप अपना टेस्ट दीजिए, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि Concept प्लस Objective, मतलब कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट को समझाकर आप लोगों को Objective क्वेश्चन भी कराया जा रहा है, टेस्ट भी लिया जा रहा है, तो बस इस बात पर लाइक तो बनता है। तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे। अभी तक आप लोग शेयर नहीं किए हैं तो, और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी इस तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। So now without any delay let's go to start.
तो क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, सबसे पहला सवाल आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर है, अत्यंत में उपसर्ग बताएं। ये पहला सवाल है और फटाफट आप लोग मन में ही इसका आंसर सोच लीजिए कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। ऑप्शन ए में है अति, बी में है अत्य, सी में है अत और डी में है अत्यंत। अत्यंत में उपसर्ग यानी कि Prefix बताना है। बहुत ही आसान सवाल है और I hope आप लोग मन में सोच भी लिए होंगे। अब मैं इसका सही आंसर बताऊंगी और आप लोग मिलाइएगा कि आप लोग सही सोचे थे कि नहीं। और इस तरह से 20 क्वेश्चन किया जाएगा और 20 के 20 में आप लोग कितना सही कर पाते हैं ये ज़रा आप लोग टेस्ट ले लीजिएगा अपने आप का, ठीक है। तो अत्यंत में मैं आप लोगों को बता दूं, अत्यंत में जो उपसर्ग है वो है अति। जी हाँ, अति प्लस अंत से मिलकर बना होता है अत्यंत। दूसरा सवाल आप लोग देख सकते हैं, सवाल है कि अधिकार में उपसर्ग बताएं। अभी मैं आप लोगों को बोर्ड पर बताई ना, अधिकार में कार के आगे अधि लगा हुआ है, यानी कि जो इसमें उपसर्ग है वो है अधि, यानी कि option number B is the correct answer. तीसरा सवाल कि अन्वय में उपसर्ग बताएं। ऑप्शन ए में है नवय, बी में है आधा नौ है यहाँ पर यानी कि नवय, और सी में है अनु और डी में है नेवय। तो इसका सही जवाब होगा 3 का ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ, अनु। अनु जो है ना अन्वय में उपसर्ग है। Option number C is the correct answer. Question number four ये रहा। क्वेश्चन नंबर फोर है कि अपमान में उपसर्ग बताएं। अभी मैं आप लोगों को बताई थी अपमान, मान के आगे अप लगा हुआ है, यानी कि इसमें जो उपसर्ग है, Prefix है, वो है option number D up is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अभ्यर्थी में उपसर्ग कौन सा है? ऑप्शन ए में है अभी, बी में है अभ्य, सी में है अभया और डी में है अभये। तो अभ्यर्थी में आप लोग जरा यहाँ पर ध्यान से सोच समझ कर आंसर दीजिएगा। अभ्यर्थी में उपसर्ग आप लोगों को बताना है। अभ्यर्थी में जो उपसर्ग है ना वो है अभी। Option number A is the correct answer. छठा सवाल है कि अवगुण में उपसर्ग क्या है? ऑप्शन ए में है औ, बी में है, ऑप्शन ए में है अब, बी में है औ, सी में है अबा और डी में है अबे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर क्या होगा? अवगुण, यानी कि गुण के आगे क्या लगा हुआ है? औ लगा हुआ है। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, औ इज़ द करेक्ट आंसर. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि आजन्म में उपसर्ग बताएं। ये तो बहुत ही आसान और हलवा क्वेश्चन है। आजन्म, जन्म के आगे आ लगा हुआ है, यानी कि आ उपसर्ग है। आ कौन से ऑप्शन में दिख रहा है? तो ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है। उन्नति में उपसर्ग बताएं। ऑप्शन ए में है उन, बी में है उन्ने, सी में है उन और डी में है उत। अभी मैं आप लोगों को बताई ना, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है और देखिए पूछ दिया गया है। उन्नति में जो उपसर्ग है वो क्या होगा? उत होगा, ठीक है, और त के नीचे ये हल रहेगा तो उत। Option number D is the correct answer. Question number nine है कि उपभाषा में उपसर्ग बताएं, यानी कि ये भी आसान क्वेश्चन है। भाषा के आगे क्या लगा हुआ है? उप लगा हुआ है, यानी कि इसमें उप उपसर्ग है। ऑप्शन नंबर ए में उप ही दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए धीरे से टिक कीजिए। आगे बढ़ते हैं, दसवां सवाल आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, मतलब आधे क्वेश्चन पर हम लोग पहुँच चुके हैं। फटाफट अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक ठोक दें और शेयर कर दें फटाफट। चलिए दसवां सवाल है कि दुर्बल में उपसर्ग बताएं। ऑप्शन ए में है दब, बी में है दुर, सी में है दबा और डी में है दबे। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी दुर, और र के नीचे ये हल रहेगा, ठीक है। ग्यारहवां क्वेश्चन की सुकर्म में उपसर्ग क्या होगा? कर्म के आगे सु लगा हुआ है, यानी कि इसमें जो उपसर्ग है वो है सु। आगे बढ़ते हैं फटाफट। बारह नंबर सवाल है कि सम्यक में उपसर्ग कौन सा है? ऑप्शन ए में है सम्य, बी में है सम यानी कि म के नीचे हल है, और सी में दिया रहेगा, दिया हुआ है समय, और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो बारह का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी सम, ठीक है, B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। तेरह नंबर सवाल है कि विशेष में उपसर्ग कौन सा है? ऑप्शन ए में है विष, बी में है ये वाला विष, और सी में है वी और डी में है इनमें से कोई नहीं। मतलब यहाँ पर तलाबे श है, ये वाला विष, ये वाला विष, की वी या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो विशेष में जो उपसर्ग है ना वो है V. Option number C is the correct answer. शेष के आगे वी लगा हुआ है तो विशेष बन गया है, वी उपसर्ग है। प्रतिनिधि में उपसर्ग बताना है आप लोगों को, ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। प्रतिनिधि तो आप लोग खुद सोच सकते हैं कि प्रतिनिधि यानी कि स्टार्टिंग में प्रति जुड़ा हुआ है, निधि के स्टार्टिंग में क्या जुड़ा है, प्रति, प्रतिदिन, प्रतिनिधि, इसमें जो उपसर्ग है वो है प्रति। तो प्रति ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है तो धीरे से डी टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, पंद्रहवां क्वेश्चन है कि पर्यवेक्षक में उपसर्ग बताएं। ऑप्शन ए में है परि, बी में है पर्य, सी में है पर्यव और डी में है इनमें से कोई नहीं। पंद्रह नंबर सवाल है और इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, परि जो है ना पर्यवेक्षक में उपसर्ग है। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि पराकाष्ठा में उपसर्ग कौन सा है। ऑप्शन ए में है पराका, बी में है परा, सी में है प्रकाश और डी में इनमें से कोई नहीं। तो पराकाष्ठा में जो उपसर्ग है वो है परा। Option number B is the correct answer. उसी तरीके से सत्रहवां क्वेश्चन है कि निष्कासन में उपसर्ग बताना है, बताइए क्या होगा। ऑप्शन ए में है निश, श के नीचे हल है, और बी में है निष्क, सी में है निस, ये मतलब ये नॉर्मल डंटी वाला स है, और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो सत्रह का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी। ध्यान से सुन लीजिए, option number C is the correct answer. निष्कासन, एक मिनट रुक जाए, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी नहीं, option number A is the correct answer. ठीक है, निष्कासन में जो उपसर्ग है वो है निश। चलिए आगे बढ़ते हैं। अट्ठारहवां क्वेश्चन है कि निराहार में उपसर्ग क्या है। ऑप्शन ए में है नी, बी में है पिराह, सी में है नीर और डी में है नीर, यानी कि इस र के नीचे हल है और इस र के नीचे हल नहीं है। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। निराहार में जो उपसर्ग है वो है निर, जिस र के नीचे हल हो वही टिक करना है। उन्नीसवां क्वेश्चन कि निबंध में उपसर्ग बताना है। ऑप्शन ए में है नी, बी में है निब, सी में है ये बड़ी वाली नी, ये छोटी वाली नी थी और ये बड़ी वाली नी, और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो निबंध में उपसर्ग तो बहुत ज़्यादा आसान है बताना। Option number A is the correct answer. पहले बंद था और स्टार्टिंग में क्या लगा दिया गया, नी लगा दिया। Option number A is the correct answer, इसी में नी है, छोटी वाली नी, निबंध इज़ द करेक्ट आंसर. आगे बढ़ते हैं, बीस नंबर जो कि लास्ट सवाल है, दुस्साहस में उपसर्ग बताएं। ऑप्शन ए में है दुस्सा, बी में है दुत्स, सी में है दुस और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो दुस्साहस में जो उपसर्ग है ना वो है दुत्स।
दुत्स, यानी कि आधा तो है और इसमें सौ के नीचे हल भी है, दुत्स, तभी ये जाकर बना है दुस्साहस। ठीक है, तो option number B is the correct answer.
तो फाइनली यहाँ पर हिंदी व्याकरण का जो मैं टॉपिक पढ़ा रही थी उपसर्ग, ये कंप्लीट होता है पूर्ण रूप से, क्योंकि थ्योरी कॉन्सेप्ट को भी समझे और उसके बाद से हम लोग Objective क्वेश्चन भी कर लिए। आप लोग कितना Objective क्वेश्चन सही कर पाए हैं आप अपने हिसाब से कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा। और हाँ, अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। अब आप लोग इसके अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए, बहुत जल्द इसका नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो जाने वाला है। Hindi grammar के सभी टॉपिक जो कि आप लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, उन सभी टॉपिक को कवर करा दिए जाएंगे। साथ में मैं Objective भी करा रही हूँ ताकि आप लोगों को टॉपिक तो समझ में आए ही, साथ में ये भी आप लोगों को समझ में आए कि उस टॉपिक से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये चीज़ आप लोगों के माइंड में फिट हो जाए कि उस जिस टॉपिक को आप लोग पढ़ रहे हैं उस टॉपिक से किस किस तरह से घुमा फिरा कर क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, तो चलिए फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।